तो गाइस आज की इस वीडियो में YouTube video का seo करना सिखाऊंगा। तो पहले आप ये जान लो कि YouTube का seo होता क्या है, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन। अगर आप अपनी वीडियो सर्चेबल टॉपिक पर बनाते हैं तो आपको youtube seo करने की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि अगर आप अपनी वीडियो में कंप्लीट seo करने लगे तो आपकी वीडियो सर्च में आने लगेगी। तो सबसे पहले गाइस मैं आपको लाइव प्रूफ दिखाता हूँ कि सर्च से व्यूज कैसे आते हैं। तो आपको साइड में एक स्क्रीन दिख रही होगी, जैसे मैं अपने चैनल पे एनालिटिक्स में गया, यहाँ पर जाने के बाद आप भी अपने चैनल पर जाके देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जाने के बाद आपको नीचे आना है, नीचे आपको दिखेगा रियल टाइम व्यूज, जो मतलब रियल टाइम व्यूज होते हैं ना, इस पर आपको क्लिक करना है, जो आपकी टॉप वीडियो होती हैं जो चलती रहती हैं। अब यहाँ पर आप देखो ये सारी जितनी भी वीडियोस दिखा रहा है, इस पर जितना भी व्यूज़ आ रहा है ना वो आ रहा है सर्च से, क्योंकि मैंने इस पर अच्छे से seo किया था। अभी मैं आपको यहाँ पर एक वीडियो दिखाता हूँ, how to write best title for YouTube videos. तो इस पर मैं जैसे ही क्लिक करता हूँ, इस पर जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ ना, तो उसके बाद मैं रिच में आता हूँ एंड रिच पे आने के बाद अभी इधर दिखाता हूँ यूट्यूब सर्च। तो यहाँ पर जो भी व्यूज़ आ रहे हैं वो सर्च से आ रहे हैं, यानी कि पचहत्तर परसेंट व्यूज़ सर्च से आ रहे हैं। इसी तरह से गाइस मैं आपको एक और वीडियो दिखा देता हूँ। बैक आता हूँ, बैक आने के बाद गाइस यहाँ पर एक और मैं वीडियो दिखाता हूँ, how to find best tags for YouTube videos. तो इस वीडियो पे मैंने एक मतलब ये भी सर्चेबल टॉपिक पे बनाई थी कि आप अपनी यूट्यूब वीडियोस के लिए बेस्ट टैग्स कहाँ से निकाल सकते हैं। इसके लिए मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, यहाँ पर रीच पे जाता हूँ। रीच पे जाने के बाद गाइस यहाँ पर अभी देखो यूट्यूब सर्च 90% जो भी व्यूज़ आ रहे हैं ना वो यूट्यूब सर्च से आ रहे हैं, ठीक है। तो, तो आप भी अपनी वीडियो में ये काम करो। तो अगर आपकी वीडियो पे सर्च से व्यूज़ आने लगे तो आपके रेगुलर व्यूज़ आते रहेंगे, जिससे क्या है ना आपका चैनल धीरे धीरे ग्रो होने लगेगा। और हाँ गाइस, वीडियो के लास्ट में आपको वीडियो का seo करके भी दिखाऊंगा और मैं आपको ये भी लाइव प्रूफ दिखाऊंगा कि वीडियो seo करने के बाद सर्च में आती है या नहीं आती है। तो चलिए गाइस, सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले टाइटल निकाल लेना है। तो मेन तो हमारी वीडियो का टाइटल होता है ना। अब आप अपनी वीडियो के हिसाब से जो भी आपकी वीडियो, जिस टॉपिक पर आपकी वीडियो है उस हिसाब से आपको टाइटल को सर्च करना है। तो मैं यहाँ पर अपना यूट्यूब ओपन कर लेता हूँ। यूट्यूब ओपन करने के बाद गाइस आपको सबसे पहले क्या करना है, इस यहाँ पर सर्च में जाना है। अब यहाँ पर आपको टाइटल सर्च करना है, जो भी आपका वीडियो का टाइटल है ना वो आपको यहाँ पर सर्च कर लेना है। तो जैसे मैं यहाँ पर एक वीडियो बना रहा हूँ, फ्री फायर एटीट्यूड वीडियो कैसे बनाएं, तो ये एक सर्चेबल टॉपिक है ना, इस चीज़ को बंदे सर्च करते होंगे। तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ फ्री फायर। अब यहाँ पर जैसे मैंने डाला फ्री फायर एटीट्यूड वीडियो कैसे बनाते हैं, यहाँ पर दो टाइटल दिखा रहा है, तो मैं फर्स्ट वाले को ले लेता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर इस टाइटल को आपको ऐसे नहीं डालना है, पहले तो आपको इसको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद गाइस मैंने एक वीडियो पहले, अभी इससे पहले जस्ट बनाई है कि आप अपनी वीडियो के लिए बेस्ट टाइटल कैसे निकाल सकते हैं। तो इसके लिए गाइस आपको एक एप्लीकेशन चाहिए होगी, विड I Q. Vid I Q application को आपको सिंपली प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लेना है। इस तरीके का इंटरफेस होता है। तो अगर आपने पहले वाली वीडियो नहीं देखी तो उस वीडियो को देख लेना, आप समझ जाएंगे। तो इसको आपको कैसे अपने चैनल से लॉगिन कर लेना है एंड जैसे आप इसको लॉगिन करेंगे इस तरह का इंटरफेस होगा। आपको नीचे एक ऑप्शन दिखेगा रिसर्च का, रिसर्च के ऑप्शन पे आना है। यहाँ पर आने के बाद आपको सर्च के किस जो मतलब ऊपर लिखा है ना सर्च कीवर्ड, इस पर आपको अपने यहाँ पर इसको इस तरह से पेस्ट कर देना है, जो भी आपका टाइटल है। तो यहाँ से आप अपना पहले कंपटीशन देख लेना कितना है। कंपटीशन इसका वेरी लो है, यानी कि इस कीवर्ड पे बंदों ने कम वीडियो बनाई है, तो मेरी वीडियो सर्च में आने के चांस बढ़ जाएंगे।
और इसका जो सर्च वॉल्यूम है ना वो चालीस परसेंट है, तो इस कीवर्ड पर मैं वीडियो बना सकता हूँ। तो सिंपली इस कीवर्ड को मैं नोटपैड में यहाँ पर पेस्ट कर लेता हूँ, ठीक है। और इसके बाद एक डंडा यहाँ पर हम इस तरह से लगा देंगे। अभी ये तो मतलब एक शॉर्ट कीवर्ड हो गया, अब इसको लॉन्ग कीवर्ड करना है ना, एक कीवर्ड और चाहिए होगा। अब आप इस तरह से अंदाज़ा लगा सकते हैं, जैसे कि बहुत से बंदे इंग्लिश में सर्च करते होंगे, जैसे कि वो सर्च करते होंगे how to make Free Fire attitude video, इस तरह से भी सर्च करते होंगे ना। तो ये भी कीवर्ड हम विड आई क्यू में जाकर और यहाँ पे सर्च कर लेते हैं। यहाँ पर आप ऐसे सर्च करेंगे how to make Free Fire attitude. अब यहाँ पर देखो स्टेटस आ रहा है और वीडियो आ रहा है, दो कीवर्ड ये सजेस्ट कर रहा है, तो मैं तो मैं वीडियो वाले पर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद तो इसका कंपटीशन आप देखो वेरी हाई है, इस कीवर्ड पे बहुत से बंदों ने वीडियो बना रखी है, बट मुझे तो एक इंग्लिश में भी टाइटल चाहिए था। तो चलिए इस वाले टाइटल को भी यहाँ से कॉपी कर लेते हैं, ठीक है। और इसके बाद गाइस हम नोटपैड फिर से ओपन करेंगे और इसके आगे इस मतलब कीवर्ड को ना इसके आगे लगा देंगे। देखो गाइस इस तरह से हमारा जो टाइटल है ना वो कंप्लीट हो गया है। लेकिन गाइस अभी इसके लिए आपको चाहिए होगा टैग्स, और आपको डिस्क्रिप्शन में भी कुछ ऐसा करना है जिससे आपका कंप्लीट एसईओ होगा, जिससे आपके टैग्स रैंक करें। तो नेक्स्ट काम गाइस कुछ इस तरह से आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको पहला वाला जो कीवर्ड है ना फ्री फायर एटीट्यूड इस वीडियो कैसे बनाए, इसको आपको सिंपली क्या करना है कॉपी कर लेना है। इस तरह से आपको कॉपी कर लेना है एंड कॉपी करने के बाद आपको आना है गूगल क्रोम ब्राउजर में। गूगल क्रोम ब्राउजर ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर लिखना है रैपिड टैग्स। तो रैपिड टैग्स आपको एक वेबसाइट ओपन कर लेनी है, इस तरह से आपको ओपन करना है एंड यहाँ से आपको अपने टैग्स फाइंड करना है। तो यूज टूल्स फॉर फ्री पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको जो टाइटल अभी हमने कॉपी किया था, ठीक है, इसको यहाँ पर इस तरह से हम पेस्ट कर देते हैं और यहाँ पे आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ से सर्च कर लेना है। अब यहाँ पर देखो गाइस कितने ढेर सारे यहाँ पर टाइटल आ चुके हैं, मतलब जो टैग्स है ना बहुत ज़्यादा आ गए। तो यहाँ पर अब मैं टैग्स कैसे फाइंड करता हूँ अपनी वीडियो के लिए, मैं टैग्स कैसे निकालता हूँ। तो सबसे पहले फ्री फायर स्टेटस कैसे बनाए, ठीक है, ये भी सही है और फ्री फायर है तो मैं नीचे से क्या करूँगा, यहाँ से इस तरह से कट कर दूंगा। मुझे कुछ कीवर्ड यहाँ पर लेने हैं बस ऊपर ऊपर के, ठीक है, ज़्यादा आपको नहीं लेने हैं, थोड़े से आपको ले लेने हैं, आपको ज़्यादा कीवर्ड नहीं लेने हैं, आपको यहाँ पर मुश्किल से लेना है छः सात, ठीक है। तो इस तरह से इतने कीवर्ड यहाँ से ले लेते हैं और कॉपी पे क्लिक करके और वापस आ जाते हैं अपने नोटपैड में। नोटपैड में आएंगे, ठीक है, और नोटपैड में आने के बाद आपको इधर आना है एंड यहाँ पर आपको सिंपली इस तरह से आपको पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद गाइस अब क्या करना है, आपको जो कोमा लगाना है ये कोमा कोमा पे आपको इस तरह से कोमा हटा कर इंटर कर देना है इस तरह से, और इसको ऐसे करके यहाँ पे कट कर देंगे। और इसके बाद अभी क्या करना है, यहाँ पर आपको जो लिखा है free fire video editing tutorial, इसके आगे कोमा लगा है, इस कोमा को यहाँ से हटा देंगे और हटाने के बाद आपको सिंपली इंटर कर देना है, ठीक है। तो ये तो हमारे मतलब ये टैग्स हो गए और यही टैग्स अब इसको हम COVER TOPIC बनाएंगे। सबसे पहले आपको ऊपर इस तरह से लिख लेना है COVER TOPIC.
ठीक है, ये COVER TOPIC हमें इस तरह से लिख लेना है। और इसके बाद अब जो सेकंड वाला है how to make Free Fire attitude video वाले कीवर्ड को भी हमें कॉपी कर लेना है। इसको कॉपी करने के बाद वापस आते हैं अपना गूगल क्रोम ब्राउजर में और रैपिड टेक्स्ट वेबसाइट पे आना है और यहाँ पर फिर से हमें इस वाले कीवर्ड को डालना है। तो यहाँ पर इस तरह से हमें पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ से नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद आप देखो गाइस यहाँ पर जो टैग्स है ना वो और आ गए हैं। तो यहाँ पर जो शॉर्ट टैग है ना इनको यहाँ से हटा देना है। फ्री फायर न्यू स्टेटस को रख लेते हैं, शायरी स्टेटस रख लेते हैं, how to make Free Fire status इसको रख लेते हैं और सैड स्टेटस, और ये वाले ऊपर जो मतलब शॉर्ट वाले कीवर्ड है ना इनको यहाँ से टैग्स को हटा। इस तरह से गाइस हम इन कीवर्ड को कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करने के बाद फिर से हम वही करेंगे, नोटपैड ओपन कर लेंगे। देन अभी क्या करना है, यहाँ से आपको आना है नीचे। नीचे आने के बाद आपको इसको यहाँ पर इसके नीचे मतलब पेस्ट करना है। गाइस आपको फिर से वही काम करना है, ठीक है, जैसे मैंने आपको बताया ना, आपको इसका जो कोमा है ना, कोमा को हटा के इंटर कर देना है और इसके बाद इस वाले कोमा पे इस तरह से करके और यहाँ से इंटर कर देना है और स्टेटस को यहाँ से करके इंटर कर देना है। तो ये देखो गाइस ये हमारे वीडियो के टैग्स हो गए हैं। और इसके बाद जो मेन एक मेन काम होता है, ठीक है, इसी सब मतलब जितने भी टैग्स है ना इनके नीचे आपको क्या करना है, आपको अपने चैनल का नाम दे देना है। तो मैं अपने चैनल का नाम यहाँ पर नीचे दे देता हूँ, इस तरह से आपको दे देना। अब आपको क्या करना है, आप यहाँ पर ध्यान से देखना, आपको सबसे पहला वाला जो टैग है यहाँ से लेकर और आपको नीचे तक सारे मतलब टैग्स है ना इनको सेलेक्ट करके कॉपी कर देना है। कॉपी करने के बाद आपको नीचे आना है, नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर फिर से इन सभी कीवर्ड को पेस्ट कर देना है। अब पेस्ट करने के बाद गाइस अब यहाँ पर आप देखो फ्री फायर स्टेटस कैसे बना है, इस पर आपको क्या करना है, यहाँ पर कोमा लगा देना है और इसके बाद आपको यहाँ पर फ्री फायर पे कोमा लगा देना है, एडिटिंग पे कोमा लगा देना है, ट्यूटोरियल पे कोमा लगा देना है। सभी कीवर्ड पे आपको इस तरह से जितने भी टैग्स हैं ना सबके आगे आपको कोमा लगा देना है। ऐसे अगर आप अपने चैनल में डालेंगे, ऐसा अगर अपनी वीडियो में डालेंगे तो ये सारे टैग्स एक टैग बन जाएगा। तो इस तरह से आपको क्या करना है, और इस पर भी लगा देते हैं एंड इसके बाद यहाँ पर भी लगा देते हैं। तो ठीक है गाइस ये तो हो गया, ठीक है। अभी आपको क्या करना है, अभी यहाँ पर एक काम और आपको करना है, जो आपका मेन जो टाइटल था फर्स्ट वाला, इसको भी कॉपी करना है और इस वाले टाइटल को आपको कॉपी करके और COVER TOPIC के नीचे, COVER TOPIC लिखा है ना, COVER TOPIC, इसके नीचे आपको इसको पेस्ट करना है। ये भी हमारा टैग्स होगा। इसी तरह से गाइस आपको how to make attitude video इसको भी कॉपी करके और इसके नीचे आपको इसको फ्री फायर एटीट्यूड वीडियो कैसे बना इसके नीचे आपको इसको पेस्ट कर देना है, पेस्ट कर देना। अब इन्हीं दोनों कीवर्ड को आपको फिर से कॉपी करना है, ठीक है। जो भी हमने यहाँ पर ऐड किया है ना, इन दोनों को कॉपी करके, ये मैं पहले भूल गया था, आप पहले भी कर सकते हैं इसको, और इसको यहाँ पर टैक्स के ऊपर बिल्कुल पेस्ट करना है इस तरह से, और इनके आगे भी आपको कोमा लगा देना है, ठीक है, इस तरह से। अब गाइस मैं आपको दिखाता हूँ कि आपको इनको कैसे वीडियो में यूज़ करना है।
तो जैसा कि गाइस मैंने यहाँ पर नोटपैड में सारा कुछ नोट कर रखा है। तो पहले मैंने यहाँ पर टाइटल दिया है, उसके बाद मैंने यहाँ पर COVER TOPICS दिए हैं, उसके बाद आप देख रहे होंगे यहाँ पर कुछ हैशटैग्स भी मैंने यहाँ पर यूज़ किए हैं। आप यहाँ पे पंद्रह हैशटैग यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद गाइस नीचे मैंने टैग्स यूज़ किए, मतलब टैग्स को कॉपी किया हुआ है।
तो इसको आप कैसे मतलब ऐड करना है जिससे हमारी वीडियो रैंक करेगी। तो पहले मैं आपको ये दिखा देता हूँ कि किस तरह से आपको सारा कुछ पहले नोट कर लेना है। तो अब गाइस मैं इन टाइटल और टैग्स को अपनी वीडियो में यूज़ करूँगा, उसके बाद मैं आपको लाइव प्रूफ भी दिखाऊंगा कि मेरी वीडियो रैंक कैसे करती है यूट्यूब पे, यानी कि यूट्यूब वीडियो। तो अब मैं तो अब मैं इस टाइटल और टैग्स और COVER TOPICS को अपनी वीडियो में यूज़ करके दिखाऊंगा और आपको लाइव प्रूफ भी दिखाऊंगा कि मेरी वीडियो रैंक कर रही है या नहीं कर रही है, और साथ में आप ये भी जान जाएंगे कि वीडियो सर्च में आती है या नहीं आती है। तो मैंने गाइस ये वीडियो अपलोडिंग पे लगा दी है और गूगल क्रोम ब्राउज़र में मैंने इसको अपलोड किया है। अब जब तक मेरी वीडियो अपलोड होती है मैं फटाफट यहाँ पर टाइटल, टैग, डिस्क्रिप्शन सारा कुछ फिल कर लेता हूँ। तो सबसे पहले इस टाइटल को पूरा कॉपी कर लिया और कॉपी करने के बाद और गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेंगे और यहाँ से जो डिफ़ॉल्ट टाइटल है ना इसको सिंपली डिलीट कर देंगे और इसको ऑल पे सेलेक्ट कर लेंगे एंड इसको यहाँ से डिलीट कर देंगे। Then अभी क्या करेंगे, इसको यहाँ पर पेस्ट कर देंगे, जो हमारा टाइटल है ना उसको पेस्ट कर देंगे। अब और अब आपको क्या करना है, जो टाइटल है ना इसको पूरे को कॉपी कर लेना है, ठीक है। इसको कॉपी करके आपको डिस्क्रिप्शन में डालना है और आपको बिल्कुल स्टार्टिंग में डालना है, ठीक है। बिल्कुल ऊपर साइड में आपको डिस्क्रिप्शन में इस टाइटल को पेस्ट कर देना है और इसके बाद आपको बैक आना है। बैक आने के बाद अब जो मतलब COVER TOPICS थे, ठीक है, मतलब जो टैग्स टाइटल वाले COVER टॉपिक है ना, इसको सेम हमें कॉपी कर लेना है और आपको ऊपर COVER TOPICS ज़रूर लिखना है और साथ में यहाँ से हैशटैग भी कॉपी कर लेते हैं। Then अभी उसके बाद वापस आएंगे, गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेंगे और इसके बाद क्या करेंगे, नीचे स्लाइड करेंगे और स्लाइड करने के बाद इनको ना आपको लास्ट में डालना है, जो मतलब COVER TOPICS है ना इसको आपको लास्ट में डालना है। यहाँ पर आपको सिंपली पेस्ट कर देना है और पेस्ट करने के बाद अभी आप देख रहे होंगे नीचे जो हैशटैग है वो बिल्कुल लास्ट में आ रहे हैं। तो इतना कर लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से बैक आना है। बैक आने के बाद अब यहाँ से जो टैक्स मतलब बनाए थे हमने, इस टैक्स को आपको कॉपी करना है और याद रखना गाइस सभी टैक्स के आगे आपको कोमा लगा होना चाहिए, ठीक है। इसको लॉन्ग प्रेस करके कॉपी कर लेंगे और यहाँ पर आएंगे, गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेंगे और इसको ओपन करने के बाद आपको मोर के ऑप्शन पर जाना है एंड नीचे स्लाइड करना। स्लाइड करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा टैक्स का, तो इसमें आपको फटाफट इस टैक्स को पेस्ट कर देना है, ठीक है। तो इस तरह से आपको रखना है। और यहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट बात आपको बता देता हूँ, जो टैक्स होते हैं ना इसको आपको 250-300 तक रखना है, इससे ज़्यादा आपको टैक्स नहीं डालना है, अदरवाइज़ आपके जो टैक्स है ना वरना रैंक नहीं करेंगे, ठीक है। तो अब मैं इस वीडियो को पब्लिश कर देता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि हमारे टैक्स कैसे रैंक करते हैं। तो यहाँ से मैंने विडआईक्यू एप्लीकेशन को ओपन कर लिया है, आप भी इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं। तो ये कोई पेड प्रमोशन नहीं है, मैं विडआईक्यू एप्लीकेशन को सिर्फ इसलिए बता रहा हूँ ताकि मैं अपने टैक्स को रैंक करा के दिखा सकूँ। तो अभी गाइस ये वाली वीडियो को मैंने पब्लिश किया है, सिंपली इस पर टैप करेंगे। टैप करने के बाद गाइस आपको नीचे स्लाइड करना थोड़ा सा एंड अभी आप देख रहे हो जो टैक्स है ना वो यहाँ पे रैंक कर रहा है, जो ग्रीन के, जो ग्रीन कलर के टैक्स है ना वो यहाँ से रैंक कर रहा है, और जो यहाँ पे येलो कलर के ना वो बेकार के हैं, तो इसको मैं यहाँ से डिलीट कर सकता हूँ। और जो नीचे ग्रीन दिख रहा है ना इसको यहाँ से ऐड कर सकता हूँ। तो इस तरह से गाइस आप देख रहे हो जो टैक्स है ना वो रैंक दिखा रहा है, मतलब आपका एसईओ ठीक ठाक हो गया है। तो अब गाइस मैं आपको लाइव प्रूफ दिखाता हूँ। तो मेरा ये टाइटल है ना यूट्यूब व्यूज़ डाउन प्रॉब्लम, तो इसको मैंने यहाँ पर सर्च कर लिया। अभी इसको सर्च करने के बाद अब गाइस मेरी वीडियो 1 2 4 नंबर पे आ ही जाएगी, ठीक है। तो 1 2 3 4, तो पाँचवें नंबर पे मेरी वीडियो यहाँ पे शो कर रही है, तो यानी कि मेरी वीडियो का ठीक ठाक एसईओ हो चुका है। तो इसके बाद गाइस यहाँ पे जो मेरा सेकंड टाइटल था उसको भी मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ। तो सेकंड टाइटल था यूट्यूब चैनल डाउन क्यों होता है, तो इस वाले को भी मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ। सर्च करने के बाद गाइस इसको स्लाइड करता हूँ, तो कहीं ना कहीं मेरी वीडियो रैंक कर रही होगी, यानी कि जो टैक्स है ना वो रैंक कर रहा है, इसी वजह से मेरी वीडियो यहाँ पे रैंक कर रही है। तो देखो गाइस फाइनली नीचे मेरी वीडियो आ चुकी है।
तो उम्मीद करता हूँ गाइस अब आप अच्छे से सीख गए होंगे एसईओ करना। तो इसी बात पे इस वीडियो को लाइक कर देना और इस वीडियो को अपने दोस्तों में जरूर शेयर कर देना। चैनल पर अगर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकॉन जरूर प्रेस कर देना। तो फिर मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ।